नमस्कार, आप देख रहे हैं DNX TV, मैं हूं निशा। बात करेंगे बड़ी खबर में कौन सी खबर रही सुर्खियों में। रायपुर में पकड़ाया एक करोड़ रुपए का गांजा, छह आरोपी गिरफ्तार, पूछताछ जारी। राजधानी पुलिस ने गांजा की बड़ी खेप को पकड़ने में सफलता पाई है। मामले में छह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। जानकारी के मुताबिक पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली कि एक ट्रक गांजा लेकर रायपुर की तरफ आ रहा है, जिसके बाद सुबह माना रोड के पास ट्रक को रुकवाकर तलाशी ली गई। ट्रक में एक क्विंटल गांजा था, जिसकी कीमत एक करोड़ है। इसके अलावा एक कार भी जब्त की गई है। क्वारंटाइन सेंटर से भागे सात लोग, एफआईआर दर्ज। पलवारी तहसील के ग्राम सीतापार में क्वारंटाइन काल पूर्ण किए बगैर सेंटर छोड़कर भागे सात लोगों के विरुद्ध पलारी थाने में एफआईआर दर्ज की गई है। नक्सलियों ने सड़क निर्माण में लगे वाहनों को किया आग के हवाले। नक्सलियों ने सड़क निर्माण में लगे वाहनों को आग लगा दी। नक्सलियों ने विकास कार्य में बाधा डालने के लिए दो जेसीबी, एक पोकवेन, तीन टिप्पर में आग लगा दी। नक्सलियों ने कुल छह गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया। एसपी सलभ सिन्हा ने इसकी पुष्टि की है। बलात्कार में नाकाम युवकों ने नाबालिग को जिंदा जलाया, इलाज के दौरान मौत। प्रदेश के बेमेतरा जिले में दिल दहला देने वाली वारदात हुई है। 22 जून को दुष्कर्म की कोशिश करने के दौरान जलाई गई 14 साल की किशोरी की रायपुर में इलाज के दौरान मौत हो गई। वारदात दाढ़ी थाने इलाके के मंज गांव की है, जहां पीड़िता के घर से महज 100 मीटर दूर हाफ नदी के किनारे आरोपियों ने उसे ले जाकर आबरू लूटने की कोशिश की, लेकिन रेप में नाकाम होने के बाद उसके ऊपर केरोसिन डालकर जिंदा आग के हवाले कर फरार हो गए। जलने के समय किशोरी की आवाज़ सुनकर कुछ लोग मौके पर पहुंचे और उसे फौरन जिला अस्पताल भेजा गया, जहां प्राथमिक इलाज के बाद पीड़िता को रायपुर रेफर किया गया था, जहां इलाज के दौरान उसने दम तोड़ दिया। छत्तीसगढ़ में जवानों के बाद सीआरपीएफ अधिकारी की कोरोना रिपोर्ट आई पॉजिटिव। प्रदेश में जवानों के बाद अब अधिकारी भी कोरोना की चपेट में आ गए। जानकारी के मुताबिक बीजापुर जिले में सीआरपीएफ दो सौ उनतीस बटालियन का अधिकारी कोरोना पॉजिटिव निकला है। बताया जा रहा है सीआरपीएफ का ये अधिकारी बीते दिनों छुट्टी से लौटा था। छुट्टी से लौटने के बाद ये अधिकारी क्वारंटाइन पीरियड में था। इस अवधि के दौरान कोरोना के लक्षण दिखने पर जब टेस्ट कराया गया तो इसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। सैन्य अधिकारी के कोरोना पॉजिटिव होने के मामले की पुष्टि कलेक्टर रितेश अग्रवाल ने की है। 24 घंटे में देश में कोरोना के करीब 17,000 नए केस।
418 लोगों की मौत, तेरह हजार लोग रिकवर। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 16,922 नए केस मिले हैं और अब कुल मरीजों की संख्या चार लाख तिहत्तर हजार एक सौ पाँच हो गई है। इस दौरान 418 लोगों की मौत हो गई और मृतकों की संख्या बढ़कर चौदह हजार आठ सौ चौरानवे हो गई है। रिकॉर्ड तेरह हजार बारह लोग रिकवर हुए हैं और अब तक दो लाख इकहत्तर हजार छह सौ संतानवे मरीज इस वायरस को मात दे चुके हैं। एक्टिव केसों में तीन हजार चार सौ बयानवे का इजाफा हुआ है और अब एक लाख छियासी हजार पाँच सौ चौदह एक्टिव केस हैं। पतंजलि की कोरोना की दवा पर महाराष्ट्र सरकार ने भी पाबंदी लगाई। गृह मंत्री देशमुख ने कहा, हम राज्य में नकली दवा नहीं बिकने देंगे। बाबा रामदेव की दवा कोरोनिल टैबलेट पर महाराष्ट्र सरकार ने भी प्रतिबंध लगा दिया है। इससे पहले राजस्थान सरकार ने भी इस पर रोक लगाई है। महाराष्ट्र सरकार के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने कहा कि कोरोनिल के क्लिनिकल ट्रायल के बारे में अभी कोई पुख्ता जानकारी नहीं है। ऐसे में महाराष्ट्र में इस दवा की बिक्री पर पाबंदी रहेगी। आपातकाल की बरसी पर बोले पीएम मोदी, लोकतंत्र सेनानियों का बलिदान नहीं भूलेगा देश। 25 जून 1975 को देश में आपातकाल का ऐलान किया गया था। आपातकाल के 45 साल पूरे होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आज से ठीक 45 वर्ष पहले देश पर आपातकाल थोपा गया था। उस समय भारत के लोकतंत्र की रक्षा के लिए जिन लोगों ने संघर्ष किया, यातनाएं झेली, उन सबको मेरा सत सत नमन। उनका त्याग और बलिदान देश कभी नहीं भूल पाएगा। सीबीआई जांच की मांग को लेकर शेखर सुमन ने ऑनलाइन फोरम बनाया। बोले, ये मामला उतना साधारण नहीं जितना दिख रहा है। अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की आत्म आत्महत्या के मामले में अब सीबीआई जांच की मांग तेज हो गई है। एक्ट्रेस रूपा गांगुली के बाद अब अभिनेता शेखर सुमन ने भी इस मांग को उठाया है। शेखर ने इसके लिए hashtag justice for Sushant forum नाम से एक मंच भी बनाया है। भारतीय क्रिकेट इतिहास का सबसे सुनहरा दिन, आज ही के दिन बने थे वर्ल्ड चैंपियन। 25 जून उन्नीस सौ तिरासी का दिन भारतीय खेलों के इतिहास में कभी न भूलने वाला दिन है। सैंतीस साल पहले आज ही के दिन भारतीय टीम लॉर्ड्स में वर्ल्ड कप चैंपियन बनी थी। वेस्टइंडीज पर भारत ने फाइनल में तिरालीस रनों से हैरत अंगेज जीत दर्ज कर पहली बार वर्ल्ड कप पर कब्जा जमाया था। पूरे टूर्नामेंट में भारतीय टीम ने उम्मीदों के विपरीत चौंकाने वाला प्रदर्शन कर ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड तथा वेस्टइंडीज जैसी दिग्गज टीमों को धूल चटाते हुए विश्व चैंपियन बन दिखाया था। आज की बड़ी खबरों में इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे आने वाले वीडियो की अगली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करिए।